नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सोमवार को सीहोर जिले की बुधनी विधानसभा से भाजपा प्रत्याशी के रूप में अपना नामांकन फॉर्म जमा किया है। इसके साथ ही उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वह बुधनी में अपना प्रचार प्रसार करने नहीं आएंगे। प्रदेश की बाकी दो सौ उनतीस सीटों पर प्रचार कर फिर बीजेपी की सरकार बनाएंगे। सीएम ने Congress पर हमला बोलते हुए कहा कि Mallikarjun Kharge तो नाम मात्र के अध्यक्ष हैं, असल में तो भैया बहन फसल काटते हैं। जारी विज्ञप्ति के मुताबिक नामांकन से पहले जनसभा को संबोधित करते हुए शिवराज सिंह चौहान ने Congress और उसके नेताओं पर जमकर आड़े हाथों लिया। आपको बता दें, Congress नेता कमलनाथ पर निशाना साधते हुए CM Shivraj Singh चौहान ने कहा कि अब वो लोग तो सेठ, अरबपति, उद्योगपति हैं, गांव गली क्या जाने, Madhya Pradesh की माटी से उनका कोई भी लेना देना नहीं है, लेकिन अपना तो नरा ही जैत में गड़ा हुआ है। सीएम ने आगे कहा कि उनका तो पता ही नहीं होगा कि नरा कहाँ गड़ा है, वो तो नरा का मतलब ही नहीं जानते होंगे, वो तो ठहरे परदेसी, चुनाव में आते हैं फिर चले जाते हैं। एक दिन मेरे साथ दौरा करके देख लें, दिन भर फिर दूसरे दिन उठ लें तो बताएं। मुख्यमंत्री ने कहा कि Congress के मित्र परेशान बहुत रहते हैं, सोचते हैं कि डेढ़ फसली का यह शिवराज कहां से आ गया। उन्होंने एक बार तो मेरा श्राद्ध ही करा दिया था, तब मैंने कहा कि मैं राख के ढेर में से भी उठकर खड़ा हो जाऊंगा। शिवराज सिंह चौहान ने राहुल गांधी का नाम लिए बगैर कहा कि देखो उनमें और हम में क्या अंतर है, वे आटे को किस चीज़ में तौलते हैं और लीटर में। अब भैया धान का खेत काटने पहुंच जाएं, लेकिन यह पता ही नहीं है कि धान ज़मीन के नीचे होती है या फिर ज़मीन के ऊपर। वे ज़मीनी वास्तविकता से परिचित नहीं हैं। हमने तो बखर हाँके हैं और ढुली टांग कर ओराई भी करी है, लेकिन Congress इन सब चीज़ों को क्या ही जाने।